नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल हेल्थ क्यू में, जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं स्वास्थ्य से जुड़ी कुछ बेहतरीन जानकारी और उपाय। बढ़ते प्रदूषण से परेशान हैं तो घर में लगाएं ये पौधे और चैन की सांस लें। दिल्ली एनसीआर के ज्यादातर क्षेत्रों में स्मॉग की समस्या बढ़ती जा रही है। प्रदूषण के कारण लोग खांसी, गले में खराश, आंखों में जलन और कई तरह की बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। ऐसे में जो लोग इन समस्याओं से पहले से ग्रसित हैं, उनके लिए यह प्रदूषण घातक साबित हो सकता है, क्योंकि हर व्यक्ति बाजार में उपलब्ध महंगा एयर प्यूरिफायर नहीं खरीद सकता। इसलिए हम कुछ ऐसे पौधों के बारे में बताएंगे जिन्हें आसानी से खरीदा व उनकी देखभाल की जा सकती है। ये पौधे न सिर्फ घर में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ा सकते हैं, बल्कि ये प्रदूषण को भी नियंत्रित कर सकते हैं। जिसमें से पहला पौधा है एलोवेरा। घर पर रखने के लिए यह बेहतरीन पौधों में से एक है, क्योंकि यह कार्बन डाइऑक्साइड, फॉर्मल्डेहाइड और कार्बन मोनोऑक्साइड जैसे वायु प्रदूषणों को अवशोषित करता है। एक एलोवेरा plant करीब 9 एयर प्यूरिफायर के बराबर माना जाता है। इसके अलावा एलोवेरा से निकलने वाला जेल त्वचा के लिए भी अच्छा होता है। इन्हें सूर्य की रोशनी में सीधा नहीं रखा जाता और पानी डालने से पहले उंगली से सूखापन जांच लें, क्योंकि हर समय नमी बने रहने से इसकी जड़ें सड़ सकती हैं। दूसरा पौधा है गोल्डन पोथोस यानी एपीप्रेमरम ऑरियम। इसे मनी plant के रूप में भी जाना जाता है। इस indoorplant को घर में लगाना काफी पसंद किया जाता है। यह benzene, formaldehyde poisoning, carbon monoxide poisoning और जाइलिन जैसे वायु प्रदूषकों को अवशोषित करने के साथ-साथ ताज़ी हवा छोड़ता है। पोथोस लंबे समय तक बढ़ने वाले पत्तेदार बेल होते हैं। विभिन्न स्थितियों में फलने फूलने वाले ये पौधे 8 फीट तक लंबे हो सकते हैं। इन पौधों की मिट्टी सूखने पर पानी दिया जाता है। जब ये पौधे बहुत बड़े हो जाते हैं तो इन्हें ट्रिम यानी काट छांट की जाती है। तीसरा पौधा है स्पाइडर plants. सर्दियों के दिनों में हीटर और अंगीठी घर के अंदर की नमी को सोख सकते हैं। इसके कारण घर में रहने वाले व्यक्ति को ठंड लगने या फ्लू होने की संभावना बढ़ सकती है। कुछ लोगों को त्वचा में खुजली जैसी दिक्कतें भी हो सकती हैं। houseplant हवा में नमी बनाते हैं। एक अध्ययन में पाया गया है कि स्पाइडर plant को बेडरूम में रखने से नमी की मात्रा में 20 से 30 फीसदी तक की वृद्धि हो सकती है। चौथा है चाइनीज एवरग्रीन या पीस लिली। शोधकर्ताओं ने पाया है कि कमरों में यदि पत्तेदार पौधे नहीं रखे जाएं तो ऐसे कमरों में धूल व फफूंदी की समस्या उन कमरों की अपेक्षा ज्यादा होती है।
जिनमें पत्तेदार पौधे रखे जाते हैं। बता दें कि किसी पौधे की पत्तियां व अन्य हिस्से एलर्जी और वायु जनित कणों को प्राकृतिक रूप से फिल्टर करने में समर्थ होते हैं। ऐसे पौधों में चाइनीज एवरग्रीन या पीस लिली को बेहतरीन माना गया है। हेल्थ से जुड़ी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल हेल्थ क्यू के साथ और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आप स्वास्थ्य से जुड़ी कोई भी जानकारी से वंचित न रह जाएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो साथ ही इसे लाइक और शेयर भी जरूर करें।